तो ये लोग हमारे एजंट बनेंगे, कैसे बनेंगे, सिंपल सी बात है, 4-5 करोड रुपए का बजट है, एक मॉलवी को बोला, कि भाई, देखो, तुमारी तनका की इनको ये 5,000 रुपए मिलते हैं, ज्यादा पैसे मिलते नहीं हैं, उनसे बोलना, देखो मॉलवी सब, SUV आपके पास होगा, मकान आपको देंगे, ठीक है, सोशल मीडिया टीम आपकी बैठेगी दुबई में, राइट, और हर महने आपको 2,00,000 रुपए, फिक्स आपके दुबई से आते रहेंगे आपके पास, या मॉरशस से, केमन आइलेंड से, कहीं से 2-2,00,000 रुपए, हर मह आपके एक वीडियो निकालना, जिसमें आप देव बंदियों को गाली देंगे, देव बंदियों को गाली कैसे, इस तरीके से क्या आप बोलेंगे, वो गैर इसलामी है, आपका यही काम है, ऐसे आप 15-20 मॉलवी, एक साथ, आप बरेलवी खटा करिए, पाकिस्तान के अलग पाकिस्तान की मैं तो कह रहा हूँ, हर एक डिस्टिक में ऐसा एक मॉलवी होना चाहिए, जो कि बरेलवी हो, आप उसको पैसा दीजए, एक सोशल मीडिया की टीम, जो उसको अच्छी तरीके से एडिट करें, और रिलिजिस टेक्ट्स का हवाला देते हुए, क्योंकि यही पाकिस्तानी करते आए हैं, जबकि कुरान चरीफ यह नहीं कहता कि शिया कौन है, सुननी कौन है, यह नहीं कहता कि बरेलवी कौन है, देवबंदी कौन है, एहल अधीस कौन है, सेवनर कौन है, टोलवर कौन है, यह कुछ नहीं कहता, वो तो कहता है कि तो मॉमिन हो, लेकिन उसमें गंद किसे ने डली? मॉलवियों ने डली ना गंद उसमें हाम मूसल linman नों ने डली मॉलवियों ने गंद डली पाकिस्ताथानी मॉलवियों ने जो गंद डली है अपनी खुद की religious teaching में हम तो यही कह रहे हों कि उसका और फाइदा उठाओ क्योंकि ये लोग कहते हैं कि according to Quran पाकिस्तान ने जब एहमदीयों को आपने ये बोला था कि एहमदी जो हैं वो नॉन मुसलिम हैं और हैंस वो वाजबल कतल हैं आपने Quran की कोई आयात तो कोट करी होगी तो आपको किसी ना किसी हदीस में कुरान चरीफ के किसी ने किसी आयत में आपको यानि बरेलवियों को देवबंदी के खिलाफ कुछ नो कुछ मिली जाएगा मिल जाएगा आप उसका फाइदा उठाइए आप उसका फाइदा उठाइए उसी तरीके से आप फिर जाएए और देवबंदी मौलियों के पास उनकी एक अलग सोशिल मीडिया टीम हो और देवबंदी मौलियों को ये बोलिए भईया आप एक काम करिए आप बरेलवियों को उल्टा सीधा बोलिए कि कुरान की रोशनी में ये हदीश की रोशनी में ये चाफिर है, ये वाजब उलक अतल है छे महने के अंदर पाकिस्तान में अर्थख्य का जाएगा क्योंकि इलिटरिसी बहुत है पाकिस्तान में मैं गरीबी की बात नहीं कर रहा, गरीबी हिंदुस्तान में भी है कई ऐसे मुलक है जहाँ पे गरीबी बहुत है पाकिस्तान में जहलत बहुत है क्योंकि जब लोग जाहिल होते हैं जब उनके पास knowledge नहीं है वहाँ पे science अब उस level की नहीं पढ़ाई जाती है एक जमाने में जबकि उनके पास noble prize winner है scientist उसको तो खेर एहमधी करके उसको गायबी कर दिया है उन लोगों है तो that is the nature of that अब वेबाव एक बात बताईए ये मुहमद बिन सल्मान जो है crown prince उसने भी यह काम कर रहा है देखिए जनल फैस जो है ISI chief उनको एक बार नहीं मिले वो जनल कमर जावेद बाजवा को एक बार नहीं मिले लेकिन एक plane भेजा और बोला कि जितने भी मौलवी आजरात हैं सब पहुंचाईगी साओधेरी पे देवा वाइंड और ताहिर अश्रिफी साहब और शाम का वाक्त हो रहा है recording चल रही तो ताहिर अश्रिफी साहब आपके शौक से हम वाकिफ है हमारे हाथ में तो पानी का ग्लास है आपके हाथ में जाम होगा पका क्योंकि हम टीवी पे देख चुके हैं आप शराब पीने एक बहुत आपको शौक है चीर्स हम आपको यही से इंडिया से चीर्स कहते हैं आपको उत्तर प्रदेश से मौलाना साब वांपे चीर्स कर रहा हूंगे तायर अश्रीफी में बताता चलू अपने दोस्तों को कि वेरी-वेरी फॉंड ओफ इस ड्रिंक और कई बार टीवी डिबेट्स में बिल्कुल मौलाना साब पर को टुलो कर आते हैं अगर आप मुझे सुन सकते हैं क्योंकि मैं आपको बड़ा थोड़ा सुन सकते हूं जी इस्लामी नजरियाती कॉंसल को और मुझे जाब यूपी में कहते हैं बंड होकर आते हैं इनको लेकर गए तो यह उन्होंने जो सुनीज हैं उनको अट्रैक करा जो शिया मौलवी हैं उनको इरान लेकर जाता है ना इरान लेकर जाता है इरान फैसिल्टेट करता है आप आईए मिलिये वहाँ पर तो आप ये देखिए कि अल्रड़ी एक फ्रेमवर्क है ये फ्रेमवर्क किसी यहुदी ने नहीं बनाया ये हिंदु ने नहीं बनाया ये फ्रेमवर्क करान शरीफ में भी नहीं है ये मौलवियों ने एक दूसरे की गरदन काटने ये आपको मौलवियों ने एक मैप बना के दे लिया इस तरीके से आप हमारे मुल्क को कमजोर कर सकते यह नहीं पाकिस्तान को कमजोर कर सकते हैं, आपके सामने बड़ा लड़ू, आप कामी रहें